ओके गाइस, सो मैं इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ रियल इन्वेस्टमेंट जो मैं अभी तक crypto में कर रहा हूँ। जैसे मैंने कहा था कि मैं आप लोगों के साथ सबके साथ शेयर करूँगा। So this is that video. ध्यान से देखना, मैं सारे कॉइन्स और सारी इन्वेस्टमेंट दिखा रहा हूँ ओपनली। ओके गाइस, सो ये रहा वो मेरा बाइनेंस अकाउंट। मैं आप लोगों को सारी इन्वेस्टमेंट ओपनली दिखा रहा हूँ and being very transparent with everyone because I am still learning. So मैं सोच रहा हूँ कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ इस जर्नी को और आप लोगों को पता चल जाए और मैंने इसके पीछे क्या मेरा प्लान है, क्या मैं सोच रहा हूँ, क्या मैं किस माइंडसेट पे काम कर रहा हूँ, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले देखते हैं कि टोटल पोर्टफोलियो में क्या क्या कॉइन्स हैं। तो आप देख पाओगे कि मेरे पास यूएसडीटी है इस समय ऑलमोस्ट ग्यारह सौ समथिंग, और जिसमें से मैंने कुछ ऑर्डर्स लगा रखे हैं। अगर वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे तो बेसिकली ये सेवन फोर्टी डॉलर्स माइनस हो जाएंगे। इस वजह से यहाँ पे दिखा रखा है इन ऑर्डर और अवेलेबल इतने हैं। Ethereum point one five almost five eighty eight dollars का, क्योंकि इथीरियम समय नीचे चल रहा है, पहले इसकी वैल्यू करीबन साढ़े छः सौ डॉलर के आसपास थी। मैंने रिसेंटली लूना को होल्ड करना शुरू किया था, तो मैंने क्या किया था कि लूना जब नाइन्टी सिक्स डॉलर पे आया, फिर एट्टी पे नाइन्टी पे आया और एटी एट पे आया, तो मैंने इसे डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग करी। यहाँ पे मेरे पास फैंटम है और फैंटम में ये टोटल मेरा प्रॉफिट है। ये this is like sixty seven units और one forty two dollars, this is all profit because मैंने जितना भी इन्वेस्ट किया था फैंटम के अंदर, मैं वो इन्वेस्टमेंट अपनी निकाल चुका हूँ, because ये कॉइन मैंने वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट थ्री के ऊपर होल्ड करना शुरू किया था और उसके बाद जब ये टू पॉइंट फोर, टू पॉइंट थ्री के आसपास पहुंचा तो मैंने इसे सेल आउट कर दिया। उसके अलावा एक कॉइन जिसके बारे में my friend is very very optimistic, which is R U N E, which is Thorchain. तो ये मैंने बाई किया था अराउंड हंड्रेड डॉलर्स के आसपास की रेंज में कुछ लिया था मैंने, and I am I am at a profit, little bit profit. Gala is something जो मैं बहुत टाइम से uh, सोच रहा था कि मैं इसे होल्ड करूँगा और मैंने इसे होल्ड कर रखा है इस समय, और uh, मेरे पास इस समय टू फोर्टी नाइन गाला है। एक सुपर कॉइन है, तो आप देख पा रहे हो कि <laughs> अच्छे खासे कॉइन्स होल्ड कर रखे हैं इस समय। और सुपर uh, एक कॉइन है जिसपे मैं थर्टी टू फोर्टी परसेंट का ही मैं सोच रहा हूँ कि इसके ऊपर मैं मैं अपनी टेक ले रहा हूँ, और this is by one of the YouTubers. तो this coin is owned by one of the YouTubers. जिन लोगों को भी इस यूट्यूबर का नाम मालूम है तो कमेंट करके बताना। Decentraland, we all know, multiverse gaming, तो इसको भी मैंने होल्ड कर रखा है। Apart from that this is Dar mines of Darnia, again gaming. तो मैंने गेमिंग के ऊपर डिसेंट कॉइन्स ले रखे हैं, सैंड, डार, माना, सुपर, गाला, ये सारे के सारे। और फैंटम के ऊपर I am positive, Phantom ने डेफिनेटली प्रॉफिट दिया है। लूना के ऊपर I am very very optimistic. तो ये सारे के सारे कॉइन्स मैंने होल्ड कर रखे हैं। अब the thing is, अगर मैं मार्केट पे जाऊँ तो मैं क्या सोच रहा हूँ मार्केट के ऊपर। So let me tell you my take on the market. So कुछ कॉइन्स हैं जिन्हें मैंने अपना फेवरेट में डाल रखा है जस्ट टू सी। तो ये सारे कॉइन्स वो हैं जिसे मैंने फेवरेट में वॉच कर रहा हूँ और आप देख पाओगे कि अच्छे खासे कुछ ऐसे कॉइन्स हैं जिसके ऊपर आपको डिप मिली हुई है तेरह परसेंट, दस परसेंट। अगेन जो भी मैं इधर बात कर रहा हूँ कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ जाके बाय करो, दिस इज़ माई टेक. और ये मैं सोच रहा हूँ तो आप लोगों के लिए डॉक्यूमेंट कर रहा हूँ जर्नी कि अगर इसमें मैं कुछ लूज़ करूँगा तो आप देख लेना, आपको समझ आ जाएगा मैंने लूज़ क्यों किया, हम समझ पाएंगे, सीख पाएंगे। और अगर मैंने कुछ गेन किया तब भी नॉलेज मिलेगी, टोटली लाइक सब लोगों के साथ ओपन। तो अगर आप देख पाओगे इस समय तो crypto जो मार्केट है पूरी की पूरी इस समय थोड़ी अच्छी खासी डाउन चल रही है। मार्केट में जाते हैं, देखते हैं कहाँ दिखेगा हमें। फाइन, सो आप देख पाओगे कि या here we are. तो बिटकॉइन इस समय 46 पे ट्रेड कर रहा है और 46,682, और जो इस समय अपना इथीरियम है, कॉइन मार्केट कैप ही खोल लेते हैं हम। परफेक्ट, कॉइन मार्केट सो 37,000 के ऊपर कर रहा है। तो माई गेम प्लान इज, जैसे मैंने कहा कि मेरे पास इस वक्त यहाँ पे जो यूएसडीटी पड़े हैं, तो मेरे, मेरा इस समय लॉजिक क्या, मैं क्या सोच के इन्वेस्ट करने वाला हूँ या मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं कैसे पैसे लगाऊंगा। तो मैंने मंथली एक टारगेट रखा हुआ है कि मुझे इतने अमाउंट के हर मंथ में कुछ कॉइन्स को, कुछ प्रोजेक्ट्स को होल्ड करना है जिसको मैं ट्रस्ट करने लगा हूँ या कर रहा हूँ। तो for example Ethereum is one of those coins, तो जिसमें अगर अभी इथीरियम नीचे और डाउन होता है just because of this new virus, जिसकी वजह से थोड़ा सा पैनिक फैल रहा है मार्केट में, और जिसकी वजह से मैं बोलूँगा कहीं ना कहीं I believe कि शायद उसकी वजह से मार्केट थोड़ी डाउन जा रही है और आज थोड़ा ज़्यादा जाने लगी है, बिकॉज इंडिया के अंदर टॉप मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के अंदर दोबारा से थिएटर्स को बंद कर दिया गया। सो that being said, जिसकी वजह से थोड़ा सा फियर बिल्डअप होगा डेफिनेटली और कहीं ना कहीं इस पर फ़र्क पड़ेगा। तो इथीरियम जो है, अगर इथीरियम 35, 35 से नीचे जाता है तो मैं इसकी डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग करूंगा, और डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग का मतलब यह है कि मैं थोड़ी थोड़ी अमाउंट में उसको होल्ड करना शुरू करूंगा, सो that अगर ये कॉइन नीचे आता है तो भी मैं आ, उसकी पोजीशन ले लूँ। Let suppose अगर 3500 पे आया तो मैंने 3500 पे 100-200 डॉलर का ले लिया, 300 डॉलर का ले लिया, डिपेंडिंग अपॉन कि कितना मैं उस समय लेना चाहता हूँ। फिर इसके अलावा I am even thinking about this Solana, because Solana ने इस साल बहुत अच्छा काम किया है और जहाँ तक हम देख पाएँ तो वन मंथ के अंदर अगर आप देखोगे तो 148 से लेके 243, it's a huge gap. तो अगर ये 150 के आसपास पहुंचता है तो शायद मैं थोड़ा बहुत solana भी होल्ड करना शुरू करूंगा। उसके अलावा अगेन मैं लूना के ऊपर बहुत पॉजिटिव हूँ, तो लूना अगर 50 के आसपास पहुंचता है तो ये सारे के सारे कंजर्वेटिव बेट हैं, बिकॉज मुझे मालूम है कि प्रोजेक्ट के पीछे जो टीम लगी हुई है वो काम कर रही है और अच्छा काम कर रही है। तो अगर लूना 50 या 60s के आसपास पहुंचता है, जो कि बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी होल्ड करने की, तो I am just gonna hold couple of more Luna. और मेरी डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग की वजह से मेरे जो मैंने पहले अगर थोड़े महंगे भी बाय करें हैं तो वो नीचे आ जाएंगे। उसके अलावा पोल्का डॉट अगर ये ड्रास्टिकली नीचे जाता है, I, I, it is still at a very decent level. अगर मैं आपको दिखाऊं तो जो पोल्का डॉट है वो जो अपना हाईएस्ट जो इसका था that was 55 in one year, और ये आराम से अगर बिटकॉइन $53,000 को सरपास करके अपनी बुल रन दोबारा शुरू करता है, I am damn sure this will pick up. So ये सारे कंजर्वेटिव हैं, बेट्स हैं जो कि डेफिनेटली आपको 20, 30, 40, 50% तक का अप दे सकती है। Again not a financial advice, but this is what I have seen. तो पुराने पैटर्न्स के हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको। इसके अलावा Polygon, Polygon is also one of those coins. अगर ये इस महीने बहुत अच्छी इसने अपॉर्चुनिटी दी थी and I miss that opportunity, जहाँ पे ये 1.56 पे पहुंचा था और इसके हाईएस्ट 2.92 पे गया था। मतलब बंदा सीधे सीधे बहुत अच्छी 70% के आसपास की आराम से गेन ले सकता था। तो मैं पहले अपना कन्विक्शन बढ़ा रहा था, 100-200 डॉलर इन्वेस्ट करके मैं समझ रहा था कि मार्केट कैसे जा रही है। एंड स्लोली हौली हौली मैं अपनी कन्विक्शन को इंक्रीज़ करके 100 से 300 डॉलर, 300 से 500 और 1000 डॉलर तक की इन्वेस्टमेंट एक सिंगल कॉइन में करूँगा, so that I should be able to make a decent profit. Because hundred dollars में अगर इवन मैं टू एक्स भी करता हूँ तो 100 का 200 होता है। But if you want really make good money you have to invest a little bit more, but you can not go ahead right away. आपको थोड़ा थोड़ा कन्विक्शन पैदा करना पड़ेगा, थोड़े थोड़े लेवल पे आपको अपना वो बिल्डअप होगा आपका कॉन्फिडेंस। फैंटम में अगेन अगर फैंटम 1.5 के आसपास आता है तो अगेन मैं इसकी डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग करूँगा। तो आप देखोगे कि मैं इस समय क्या कोशिश कर रहा हूँ, हमेशा मैं कंजर्वेटिव बेट ले रहा हूँ शुरुआत में और डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग कर रहा हूँ। I am not going in in one go और मैंने यहाँ पे लिया अपना थाउजेंड डॉलर और मैंने एक कॉइन के ऊपर लगा दिया। No, I am I am actually following a strategy and strategies can be like आपकी अपनी एक स्ट्रैटेजी हो सकती है, किसी और बंदे की अलग हो सकती है, आ, और आपके ऊपर आपकी खुद की कन्विक्शन है कि आप किस कॉइन के ऊपर उसे अंडर वैल्यू मान रहे हो, ओवर वैल्यू मान रहे हो, एटसेट्रा। तो दैट्स माई टेक, तभी मैंने आप लोगों के साथ इसे शेयर किया है। अगर आप चाहते हो कि मैं इसके ऊपर रेगुलर वीडियोस बनाऊं या कुछ और कॉइन्स के ऊपर हम बात करें, because I am still learning this, again I am still learning this, this is always a learner channel. ऐसा कुछ नहीं है कि they are pros here, सारी की सारी चीज़ें, because this space is super duper बोलूँ डायनामिक, जिसमें हर हफ्ते कुछ नया हो रहा है। डाओ के बारे में बातें हो रही हैं, मेटावर्सेस के बारे में बातें हो रही हैं, कई नई चीज़ों के बारे में बातें हो रही हैं, यूज़ केसेस अभी नहीं आ रहे, कई चीज़ों में थोड़े यूज़ केसेस आ गए हैं, जैसे इथीरियम के यूज़ केसेस तब भी हैं मार्केट में। तो this is totally new.
अब uh, तो अगर if you want learn this, if you want talk about this, if you want me to make more videos on this, तो let me know in the comment box, और आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा इन सारी चीज़ों को जो भी मैं सीख रहा हूँ आप लोगों के साथ। और कुछ अगर इसमें मेरे जो फ्रेंड्स हैं जो पहले से इसमें काम कर रहे हैं, अगर आपका इंटरेस्ट हुआ तो I will bring them here and we can talk about this. तो just let me know guys. And uh, अगर वीडियो पसंद है तो डेफिनेटली एक लाइक ठोक देना सो दैट मुझे मालूम पड़े। आप देख पा रहे हो कि येस्टरडे मेरा पोर्टफोलियो इससे ज़्यादा था, <laughs> अब माइनस वन थर्टी थ्री है। So okay, I will see you in my next video. Take.